हेलो, आज का हमारा टॉपिक है वो रिप्रोडक्शन ऑफ लाइकेन का है। इसमें हम लाइकेन के रिप्रोडक्शन के बारे में स्टडी करेंगे। जो रिप्रोडक्शन होता है लाइकेन में वो एसेक्सुअल, सेक्सुअल तथा वेजिटेटिव मीन्स से होता है, मेथड से होता है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पिक्निडियोस्पोर के थ्रू होता है। Vegetative reproduction by fragmentation, by soredium, by isidium के थ्रू होता है। फ्रेगमेंटेशन जो प्रोसेस होता है इसमें जो थैलस होता है लाइकेन का वो किसी भी रीजन की वजह से, किसी भी एक्सीडेंटल रीजन की वजह से ब्रेक हो जाता है। जब वो ब्रेक होते हैं तो उसमें छोटे-छोटे फ्रैगमेंट बन जाते हैं। ये फ्रैगमेंट सॉइल पे गिरते हैं और एल्गल सेल से कंबाइन होके एक न्यू लाइकेन थैलस को डेवलप करते हैं। नेक्स्ट है by soredium. Some small rod like outgrowth, ये मार्फोलॉजी बताया जा रहा है सोरिडियम का कैसा रहता है। Some small rod like outgrowth develop on the surface of the thallus. जो थैलस होता है उस पर रॉड लाइक आउटग्रोथ डेवलप होंगे नोन एज सोरिडिया। उस रॉड लाइक आउटग्रोथ को सोरिडिया कहेंगे। The soredia contain algal as well as fungal component. जो सोरिडिया होता है इसमें दोनों कंपोनेंट रहेंगे, एल्गल और फंगल। ये डिटैच होंगे थैलस से और जर्मिनेट करेंगे न्यू थैलस को। ये जो सोरिडिया रहेगा वो लाइकेन के थैलस से डिटैच होगा और एक नए थैलस को जर्मिनेट करेगा। Sometime soredium develop into special pistil like areas which are known as soralia. कुछ टाइम बाद जो सोरिडिया होता है वो इस तरह पिस्टल लाइक स्ट्रक्चर में डेवलप हो जाता है। ये जो स्ट्रक्चर है आप देख सकते हैं, और उसी को सोरिलिया कहते हैं। यहाँ पे सोरिलिया का डायग्राम है। ये जो सोरिलिया होता है germinate on suitable substratum and form new thalli. ये जो सोरिलिया होता है एक सुटेबल सबस्ट्रेटम पर डेवलप होता है और नए थैलाई को फॉर्म करता है। जो सोरिडियम होते हैं इसमें जो जर्मिनेशन होता है या थैलस जो जर्मिनेट होते हैं वो डिस्पर्सल के थ्रू होते हैं। यहाँ पे पहले ये कवर्ड है, फिर उसके कुछ टाइम बाद ये डिस्पर्स्ड हो जाएंगे, सोरिडियम बाहर आ गया और एक नए, अ, लाइकेन थैलस को डेवलप करेगा। नेक्स्ट है बाय आइजीडियम। आइजीडियम जो होता है वो small stalked greyish black outgrowth होता है। ये छोटे-छोटे स्टाल्क टाइप की स्ट्रक्चर आपको दिख रहे होंगे।
are develop on the upper surface of thallus. जो लाइकेन का थैलस होता है उसके अपर सरफेस पर ये डेवलप होते हैं, which is known as aecidium. These aecidium detached from the thallus. ये जो आइजीडियम होता है एल्गल थैलस से डिटैच हो जाता है और डेवलप करता है new thallus of lichen. Next है asexual reproduction. Asexual reproduction pycnidiospore के थ्रू होता है। इसमें जो लाइकेन होते हैं pycnidiospore develop into flask shaped structure. जो पिक्नीडियोस्पोर होता है उनका जो स्ट्रक्चर होता है वो ऐसे फ्लास्क शेप्ड रहेगा, विच इज कॉल्ड पिक्नीडियम। इसको पिक्नीडियम कहेंगे। This pycnidiospore form fungal hyphae. इसमें बीच में फंगल हाइफी बने होंगे, ये जो और बाहर भी बने रहेंगे। ये जो फंगल हाइफी बनाते हैं पिक्नीडियो, पिक्नीडियम, ये एल्गल, एल्गी के कांटेक्ट में आता है, एल्गल जोन के कांटेक्ट में आता है और उनसे कांटेक्ट करके न्यू थैलस ऑफ लाइकेन को डेवलप करता है, लाइकेन के एक नए थैलस को डेवलप करता है। नेक्स्ट है sexual reproduction. Sexual reproduction in lichen takes place by means of fungal component. जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है लाइकेन में वो फंगल कंपोनेंट के थ्रू होता है। The fungal component of most lichen belong to the class ascomycete. जो फंगल कंपोनेंट होता है लाइकेन का वो एस्कोमाइसिट की क्लास से बिलोंग करता है। So that reproduction in the case of lichen similar to the member of ascomycete. इसलिए जो रिप्रोडक्शन होता है लाइकेन में वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है जो लाइकेन में वो एस्कोमाइसिट के क्लास में के मेंबर्स का जैसा रिप्रोडक्शन होता है उनसे मैच करता रहता है, उन्हीं के सिमिलर होता है। The fungal sex organ is known as carpogonia which are flask shaped. वो ऐसा फ्लास्क शेप्ड रहेगा और which are flask shaped they form spermatium which act as female gamete. और ये स्पर्मेटियम को फॉर्म करेंगे जो कि फीमेल गैमेट के जैसे एक्ट करेगा। In the formation of fertilization ovum takes place binucleated cells develop into ascus fucus. जो ओवियम होगा वो बाइन्यूक्लिएटेड सेल्स के थ्रू होगा और एस्कस फिकस को डेवलप करेगा टू फॉर्म डिप्लॉयड न्यूक्लियाई और two N number of cells develop करेगा, मीन्स डिप्लॉयड न्यूक्लियाई डेवलप करेगा which on division and morphogenesis to form ascospore, जो कि डिवीजन के टाइम एस्कोस्पोर को फॉर्म करेगा। The ascospore produce fungal hyphae. ये जो एस्कोस्पोर रहेंगे फंगल हाइफी को प्रोड्यूस करेंगे। These fungal hyphae come in close contact with suitable alga. ये जो फंगल हाइफी रहेगा वो सुटेबल एल्गा के कांटेक्ट में आएगा। जब फंगल हाइफी एल्गा के कांटेक्ट में आएगा तो एक न्यू थैलस को डेवलप करेगा। ये स्पर्म स्पर्मो स्पर्मोगोनिया का डायग्राम है। ये ऑस्टियोल है, ओपनिंग पोर जो है वो ऑस्टियोल है। ये अपर कॉर्टेक्स है, ये स्पर्मेटिया है, स्ट्रोमा है, मेड्यूला है और ये कार्पोगोनिया का डायग्राम है। ये इपिडर्मिस।